हेलो इवरिवान मैं अंजली कुकिंग एंड ब्यूटी से तो आज मैं बताने वाली हूं आलू और जो फूल गोबी होती है उसकी सूखी सबजी बताने वाली हूं सिंपल तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे जो ये फूल गोबी है उसको मैं कीड़े उड़े रहते हैं तो इसलिए जादा नहीं बालना बस थोड़ाई और इधर पैन चढ़ाय मतलब कड़ही चढ़ा दी हूं उसमें मैं डाल दी हूं दोसे तीन 2 टेवल स्पून ऐल डाल धी थी और जीरा तढ राई डालीए, इसको तरकने बाद मेẫn, इसमें डाली यह उमें, मिर्च और लर्म, दैब अच्छे से भूनेंगे लिग चाहिए पयास को जिरेए लिदे भूर उसको अच्छे से भूर्याम, का और वन्हा टाला पयास Ajit इसलिए तो इसे क्या होगा नितो हमारा प्यास जल जाएगा और आलू फिर पकेगी नहीं अच्छे से तो इसलिए हम आलू भी डाल दिये हैं अब इसे हम अच्छे से भूनेंगे तो मैं ससुराल में हूं फ्रेंट तो मैं सो चलो इधर भी बना लेते हैं वीडियो तो उसके बाद यह हम ढख देंगे जिससे आलू हमारी थोड़ा सा जल्दी सौफ हो जाएं तो यह देखिए आलू थोड़ा सा हो गई है अब इसमें हम जो गोवी लिये थे उसको हम इसमें डाल देंगे तो गोवी को ज्यादा बॉयल नहीं किये बस थोड़ा सा गरम पानी किये और सब्सक् rifle के एख संब धस्की जालू हम हुड़ा साफ भी हो जाती हैं तो इसको अब गोवी को हम ढालने के बाद थोड़ा सा ढख देंगे तो 3-4 मिनट के लिए धसी के लिए धक देंगे और उसके बादाथ धनिया पाउर डाल दीज़ी में हल्दी पाउर डाल दीजुँएँ जाल डाल दीजि़ी अ आहे हमारे पासीScript के अधि़े खि़े कर देंगे अब इसको हम अच्छे से मिलाएंगे उसके बाद हम ढग देंगे तो 2-4 मिनट और हम इसे पकाएंगे और फिर उसके बाद हम इसमें टमाटर डालेंगे तो आलू जब हमारी थोड़ा सब पक जाती है तभी हम टमाटर डाइट करेंगे नहीं तो क्या होता है कि हमारी सब्जी फ्रेंड्स डेडी हो गई है तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना शेयर करना और अगर फहली बार आप देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करना तो ओके फ्रेंड्स बाए टेक एर